100 days survival as a blood golem in minecraft hardcore world वीडियो को एंट तक लाज़मी देखना हो रहा कि रची लेगे तो वीडियो को लाइक और चेनल को सब्सक्राइब कर देना बढ़ते हैं अपनी आज की वीडियो की तरफ तो day 1 को मैं spawn हुआ as a baby blood golem और मेरे पास 10 hertz थे और मुझे एक X मिला था जिसमें काफी cool powers थी फिर मैं अपने world को explore कर रहा था कि तभी मेरे उपर spiders ने attack कर दिया तो मैं उनसे बचता बचाता एक जगा पर पहुंचा और एक दरख्त के साथ जाकर छुप गया और उसी tree के पास छुपे रहे कर मैंने अपनी minecraft की पहली night survive की फिर day 2 को मैंने अपने एक प्यारा सा base बनाने का सोचा तो मैंने उसके लिए material जमा करने लगा तभी मुझे एक village मिला और मैं वहाँ से कुछ wheat बगरा जमा करने लगा क्योंकि मुझे काफी भूग लग रही थी लेकिन तभी मेरे उपर एक iron golem ने attack कर दिया और फिर मुझे वहाँ से भागना पड़ा क्योंकि मैं अभी उस golem के मकाबले बहुत ही छोटा था तो मैं वहाँ से भाग कर एक cave में आ गया और मैंने रात वहीं गुजारी day 3 को मैंने अपने लिए काफी सही जगा ढूणी जहांबर मैं अपना काफी अच्छा घर बना सकता था और फिर मैंने अपने एक प्यारा सा बेस बनाना शुरू किया फिर मैं थोड़ा सा और समान लेने के लिए cave में गया तो वहाँ पर कुछ blood skeleton ने मुझे पर attack कर दिया तो फिर मैं बड़ी मुश्किल से वहाँ से बचके भागा और उस cave से बाहर आ गया इसके बाद day 4 तो 5 तक मैंने अपना घर पूरा complete कर लिया लेकिन अब मैं काफी तादा अकेला हो रहा था तो मैं बाहर दर अपने वर्ल्ड को explore करने लगा और अपनी तरह काई कोई एक दोस ढूनने लगा लेकिन काफी देर तक ढूनने के बाद ही मुझे कोई दोस नहीं मिला लगता है कि मैं इस वर्ल्ड में बिलकुल अकेला हूँ इसकी बाद डे 6 से लेकर डे 8 तक मैं माइनिंग पर चला गया ताके मैं अपने लिए बहुत सारे रिसोर्से बगार आई कटे कर सकूँ और वहाँ पर मुझे काफी सारी चीजे मिली लेकिन माइनिंग करते करते मुझे ऐसा लग रहा था कि कोई मेरे पर नजर रख रहा है कोई मुझे देख रहा है और भाई थोड़ी देर के बाद तो मुझे ऐसी फिलिंग आने लगए कि भाई मैं किसी होरर वर्ल्ड में आ गया हूँ लेकिन तभी माइनिंग करते करते मुझे कोई नजर आया और वो था एक एमेथिस्ट गॉलम और भाई मुझे देखकर वो भागने लग गया फिर मैंने उसका पीछा किया और उसको आखिर कार पकड़ लिया लेकिन गाईस वो काफे ज़्यादा फ्रेंडली था और उसने मुझे बताया कि वो भी इस वर्ल्ड में बिलकुल अकेला है तो वो भी अपनी तरह का एक दोस ढूंड रहा था और उसने मुझे देखा तो वो मेरे पर स्पाई करने लगा फिर मैंने उसको बताया कि मैं भी एक दोस्त की तलाश में हूँ क्यों ना तुम मेरे साथ चलो हम दोनों मिलके अप मेरे घर में रहेंगे और वो मान गया और मेरे साथ मेरे घर पर आ गया इसके पाद डे 9 तू 10 तक मैंने अपने उस फ्रेंड के लिए एक अलाइदा रूम बनाया ताके वो आपर आराम से रह सके इसके पाद मैंने घर के साथ एक अपना फार्म बनाया और उसमें काफी सारी क्रोप्स लगाई जिसे मैं साथ के विलिज से लेकर आया था इसके पाद मुझे भूक लगने लगी तो मैं आस पास जाकर मैंने देखा वावे मुझे काफी सारी शिप्स नजर आई 7 को मेरे साथ काफी अजीब सा सीन हुआ मुझे ऐसा लगा कि मैं किसी अजीब तरह की फैक्टरी में हूँ और यहां पर काफी सारे गोलम हैं तभी वहां पर एक आदमी आया और एक उपसीडिन गोलम पर बैठ कर उसने मेरे पर अटैक कर दिया और जैसी हो मुझे मारने वाला किया कि हम और जादा गोलम को अपने पास लेके आयेंगे ताकि हम उस आदमी से फाइट कर सकें तो और जादा गोलम को लाने के लिए मैं अपने घर को और एक्सपैंड करने लगा ताकि मैं अपने इस घर में और जादा गोलम को रख सकूँ इसके बद मैं अपने बेस में क काफी स्ट्रेंज गोलम नदर आया जो कि था फरनेंस गोलम जो कि मुझे काफी ज़दा उदास लग रहा था तो मैंने उसके उदास रहने की वज़ा पूछी तो उस फरनेंस गोलम ने मुझे बताया कि इन विलिजर्स ने उसको कैद करके रखा हुए और वो उससे काम करवात दिया और हम दोनोंने मिलकर पूरा विलिज डिस्ट्रॉई कर दिया और सिर्फ एक विलिजर्जर बचा हम उसको भी मारने वाले थे कि वो आस्मान में उड़ा और अचानक से गलीच हो गया हमें बिल्कुल भी समझ नहीं आई कि उसको क्या हुआ लेकिन खैर हमने उसको के लिए एक बैड बनाया और फिर जाकर मैंनो अस एमेथिस्ट गोलम को अपने एक न्यू फ्रेंड के बारे में बताया जिसको सुनकर वो काफी जादा खुश हुआ लेकिन गाइस अभी एक बहुत बड़ा खत्रा हमारे सर पर मंदला रहा था और वो वो बंदा था जिसको मैंने अपने खाब में देखा था तो उससे लड़ने के लिए डे 24 से लेकर डे 28 तक मैं माइनिंग पर चला गया था कि मैं काफी सारे रिसोर्सी से कठे कर सकूँ जो के हमारी फाइट में हमारी हेल्प करें और माइनिंग से काफी जदा आरेन क्लेक करने के बाद मैंने अप चोटे चोटे टुकडे वापस आपस में मिलके फिर से एक बड़ा गोलम बन गया मैंने काफी कोशिश की लेकिन मैं इनको नहीं मार पाया लेकिन तब ही मेरी हेल्प करने के लिए वहाँ पे एक डर्ड गोलम आ गया मुझे नहीं पता वो कहां से आया लेकिन हम दोनोंने मि भी एक new bed बनाया जिस पर वह सो सके अभी हम दोनों के दर्मियान यही बात है चली रीजी कि मेरा वो emthiest golem आया उसने मुझे बताया कि हमारे base पर attack हो गया है और जब मैंने बाहर जाकर देखा तो यहाँ पर एक ender golem था और उस ender golem ने जैसे ही मुझे देखा तो उसने मुझे पर attack कर दिया यह ender golem काफी जादा strong था लेकिन तभी मेरा friend वो dirt golem मेरी help करने के लिए आ गया और काफी देर की fight के बाद हम दोनों ने finally मिलकर उस ender golem को हरा दिया और तभी मैं एक iron blood golem में convert हो गया और अब मेरे पास total 50 hertz थे और इस दफा मेरे पास काफी जादा abilities भी आई थी जैसे मैं जब भी यह helmet लगाता था मैं invisible हो सकता था इसके बाद day 34 से 37 तक मैं फिर से exploration के लिए निकला और explore करते करते वहाँ पर मुझे एक human नदर आया जो के मुझे देखकर वहाँ से भागने लगा लेकिन finally मैंने उसको पकड़ लिया तो मैंने उसके पूछा के तुम कौन हो तो उसने मुझे बताया के मैं गोलम को capture करता हूँ मैंने पूछा वो कैसे तो उसने मुझे बताया कि यह बिल्कुल पोकेमोन बॉल्स की तरह है तो उसने वह एक बॉल निकाली और साथ खड़ एक पिको उसने उस बॉल में capture कर लिया जिसको देखकर मैं काफी जादा शोक डो गया तो मैंने उसको बोला अगर तुम चाहते हो कि मैं तुम्हें जिन्दा छोड़ दू तो यह बॉल्स मुझे दे दो और अपनी जान बचाने के लिए उसने मुझे वह बॉल्स दे दी और जैसे मुझे बॉल्स मीली मैंने सबसे पहले उस human को यह capture कर लिया तो मैंने वो prison बना कर सबसे पहले उस पहले human को उस prison के अंदर डाल दिया और फिर मैंने उस prison को stone से bedrock में convert कर दिया ताके वो उस prison से ना भाग सके इसकी बाद मैं फिर से mining पर चला गया और सारे विलिजर्स को भी capture कर सकूँ क्योंकि ये लोग iron golem से जबरदस्ती काम करवा रहे थे और अब मैं एक golem था तो मेरा फर्ज बनता था कि मैं इन गोलम की protection करूँ तो मैंने उन सब विलिजर्स को capture किया और उन सब को उस prison में लाकर छोड दिया और उन सब को उस prison में डालने के बाद मैं finally अपने घर में वापस आ गया इसके बाद day 44 से 49 तक मैं deep exploration के लिए गया ताकि मैं इस world में और ज़्यदा चीज़ें explore कर सकूँ और उस आदमी के बारे में भी जान सकूँ जो के मेरे खाब में आया था लेकिन तभी मुझे पर snow leopards ने attack कर दिया लेकिन इस बार मेरे पास काफी जादा abilities थी तो मैं उन से अराम से fight कर सकता था और अपनी इन सारी powers का use करते वे मैंने उन snow leopards को मार दिया इसके बाद मैं थोड़ा आगे गया तो मुझे वही बंदा नदर आया जो मेरे खाब में आया था जो के एक snow leopards से कोई बात कर रहा था तो मैं invisible बनके उनके पास गया ताके उनकी बाते सुन सकूँ तो वो बंदा उस snow leopards को बोल रहा था कि तुम मेरी बात मान जाओ नहीं तो मैं तुम्हें किसी dark force dimension में जाके बंद कर दूँगा और फिर वो बंदा वहां से चला गया इसके बाद मैं वापास से visible हुआ और मैं उस snow leopards के पास गया और उसे पूचा कि तुमने अटैक क्यों नहीं किया उस पर तो उसने मुझे बताया कि ये काफी जादा powerful है तो मैंने snow leopards को थोड़ी तसलिय दी और मैंने उसको बोला कि तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं है तुम मेरे साथ मेरे घर पर रह सकते हो और फिर मैं उसको अपने घर ले आया इसके बाद day 50 से 53 तक मैंने snow golem के लिए बैड बनाया और फिर मैं अपने बाकी गोलम के पास गया ताकि उनसे dark force के बारे में पूच सकूँ क्या पता उनके पास कोई इसके बारे में knowledge हो जो के हमारी fight में हमारी help करेंगी इसके बाद माइनिंग करके मैंने वहाँ से काफी सारे diamond जूंडे और फिर माइनिंग करते करते मुझे वहाँ पर एक काफी strange चीज नदर आई वहाँ पर एक villager था और उसके पीछे काफी सारे amethyst गोलम चल रहे थे उस villager ने उन amethyst गोलम को capture किया वा था और वो उससे काम करवाता था तो मैं उस villager को बोला कि तुम ने amethyst गोलम को अजाद कर दो नहीं तो तुमारे साथ अच्छा नहीं होगा लेकिन उसने मेरी बात नहीं मानी और वो आगे चला गया और फिर जब मैंने उसको दुबारे से रोका तो फिर उसे आसमान में उड़ा और फिर वो गलिच कर गया पता नहीं वो कहा गया लेकिन वो अचानक से गाइब हो गया और अब वो amethyst गोलम फिर से फ्री हो चुके थे तो मैंने उनको बोला कि तुम लोग भी मेरे साथ मेरे घर चलो और वहाँ पर तुम अराम से रह सकते हो और मैं उनको लेकर अपने घर पर आ गया इसके पद डे 54 से 58 तक मैं अपने घर पहुंचा उन amethyst गोलम को लेके और फिर मैंने उस पुराने amethyst गोलम से उन नए गोलम को मिलवाया और उनको देखकर मेरा पुराना दोस्त काफी जादा खुछ हुआ इसके बाद मैंने उन सब के लिए काफी सारे हर्ट्स बनाए जिसमें वो amethyst गोलम अराम से रह सकते थे और अपने उन हर्ट्स को देखकर वो amethyst गोलम काफी जादा खुछ थे और तभी उन में से एक amethyst गोलम ने मुझे एक बात बताई उसने बताया कि माइन क्राफ्ट में एक बलड और नाम का और एक्जिस्ट करता है जो के काफी जादा पाउरफुल है और ये बात सुनकर मैं काफी जादा एक्साइटिड हो गया तो फिर इसके बाद मैं उस बलड और को ढूंडने के लिए माइनिंग पर चला गया और मैंने वाँ बर काफी सारा बलड और ढूंड लिया और उससे अपने लिए एक आर्मर भी बना लिया जो के काफी जादा पावरफुल था इसके पड़ डे 59 से 62 तक मैं अपने घर वापस आया लेकिन मुझे उस आदमी को रोकने के लिए काफी जादा हेल्प की जरूरत थी क्योंके मैं अकेला उसको नहीं रोक सकता था कि मुझे सनोग गोलम ने बताया कि वो काफी जादा पावरफुल है तो मेरे उस फ्रेंड एमेसिस गोलम ने मुझे बताया कि तुम हेल्प के लिए नैधर में क्यों नी ट्राइ करते हो सकता है हमें वहाँ पर हेल्प के लिए कोई बंदा मिल जाए जो के हमारी हल्प कर सके मुझे एमेसिस गोलम की बात काफी सही लगी तो मैंने जाकर उबसीडिन कलेक्ट करना शुरू किया ताके मैं एक नैधर पोर्टल बना सकूँ और नैधर को भी एक्स्प्लोर कर सकूँ इसके बाद मैंने अपना पोर्टल बनाया और उसके अंदर चला गया इसके बाद आगी जाकर मुझे काफी अजीव तरह की स्पाइडर्स मिली मैं उन पर एटैक करने ही वाला था कि मुझे पता चला वो काफी ज़दा फ्रेंडली है और वो मुझे से बात करने के लिए आई उन्होंने मुझे से पूचा के तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो तो मैंने उनको बताया के मैं एक सूपर विलन को हराने के लिए कोई हल्प धूंड रहा हूँ तो उन स्पाइडर्स ने मझे बताया कि मामले के बारे में बताया किस तरह एक सूपर विलिन सारे गोलम को कैप्चर करके अपना घुलाम बना रहा है और हमें उसको रोकना होगा और इसके लिए मुझे तुमारी जरूरत है तो उस नैधर गोलम ने मुझे बताया कि उसकी powers नैदर से बाहर काम नहीं करती इसलिए वो मेरी help नहीं कर सकता लेकिन उसने मुझे एक नैदर आइट की sword दी जो के काफी जादा powerful थी उसने कहा कि मैं तुमारी बस इतनी ही help कर सकता था लेकिन मेरे लिए ये भी बहुत थी इसके बाद मैंने उससे पूचा कि क्या तुमारी डार्क फोस डिमेंशन के बारे में कुछ पता है तो उस नैदर गोलम ने थोड़ी देर सोचा और उसके बाद बोला कि मुझे पता तो नहीं है लेकिन वीच के मुझे एक दफ़ा मैंने इसका नाम जरूर सुना था तुमें इस डिमेंशन के बारे में वीच ही अच्छे तरीके से बता सकती है इसके बाद मैंने उस नैदर गोलम को थैंक यू बला और उस वीच को ढूणने के लिए चला गया इसके बाद डे 67 से लेकर 70 तक मैं ओवर वल्ड में वापस आ गया और फिर मैं फाइनली उस वीच को ढूणने के लिए चला गया और उस वीच को ढूणते जूणते मुझे वही आदमी फिर से नदर आ गया जो कि मैं उस उबसीडियन गोलम के उपर बैठा हुआ था मैं जलती से इन्वीजिबल चला गया और उसका पीचा करने लगा और वो आदमी उस वीच के पास गया मतलब वो वीच उस आदमी के लिए ही काम कर रही थी इसके बाद मैंने उन दोनों की बाते सुनी तो वो आदमी उस वीच को बलैक मेल कर रहा था गई इसके बाद डे 71 से लेकर 74 तक मुझे फाइनली वो वीच फिर से मिल गई और मैंने उसको उस बॉल में कैप्चर कर लिया तो वो वीच मुझे माफिया मांगेने लगी और फिर मैं फाइनली उस पोर्टल के अंदर चला गया डे 75 से लेकर 78 तक मैं उस डार्क फोर्स डेमेंशन में था ये डेमेंशन काफ़ ज़ादा स्ट्रेंज और काफ़ी ज़ादा करीपी था और तभी मुझे पर कुछ डार्क फोर्स जॉंबीज ने अटैक कर दिया लेकिन मैंने उन सब को मार दिया इसके बाद मैं आगे बढ़ा तो मुझे एक और डायमेंट गोलम नदर आया तो फिर मैं उसके पास चला गया और उससे बात करने लगा तो उस गोलम ने मुझे बताया कि उसको उस आदमी नहीं यहां पर कैस किया था लेकिन मैंने उसको का कि मैं उसको यहां से निकाल सकता हूँ और फिर मैं उस डायमेंट गोलम को स्पोर्टल के थूरू वापस नॉर्मल वर्ड में ले आया और नॉर्मल वर्ड में आकर वो डायमंड गॉलम काफी जादा खुश था इसके बाद डे 79 से 84 तक मैंने उस डायमंड गॉलम के साथ थोड़ी सी लाई की प्रैक्टिस की चुंकि आगे जाकर मुझे इसकी काफी जादा जरूरत थी और तब ही मुझे फील हुआ कि मेरे अंदर कुछ चेंजिस आ रहे हैं और तब ही देखते ही देखते ही मैं अपनी फाइनल फॉम में आ गया और अब मेरे पास 100 हर्ड्स थे जिसको देखकर मैं काफी जादा खुश था इसके बाद डे 85 से लेकर 89 तक मैं फिर से माइनिंग के लिए चला गया और यहां पर जाकर मैंने अपने लिए बलड और इकटे किये ताकि मैं और ज़दा स्ट्रोंग आर्मर बना सकूँ इसके बाद डे 90 से 93 तक मैं भी तक केव में ही था तक वो विच मुझ से मिलने के लिए आई जिसने पहले मुझे वो डार्क फोर्स डैमेंशन का पोर्डल बताया था इसके बाद उस विच ने मुझे बताया कि वो सूपर विलन तुमारी वाज़ा से एक और डैमेंशन में शिफ्ट हो गया है जिसका नाम है बलड डैमेंशन और फिर उसने मुझे उस बलड डैमेंशन का मैप दिया और अभी हम दोनों की बाते ही चल रही थी कि वो विच डार्क फोर्स वीच में कनवर्ट हो गई और उसने अपने पोशन से मुझे पर अटैक करना शुरू कर दिया लेकिन फाइनली मैंने उसको मार दिया मुझे ये बात समझ नहीं आ रही थी कि ये रियर वीच थी या कोई डार्क फोर्स डैमेंशन के वीच थी ये कहानी काफी जादा उलच चुकी थी जिसकी मुझे बिल्कुल भी समझ नहीं आ रही थी लेकिन इस सारी कन्फूजन को दूर करने का मेरे पास सिर्फ एक ही सुलूशन था कि मैं इस मैप को फोलो करूँ और वहाँ पर जा कर देखूँ कि असली मैटर क्या है इसके पर डे 97 से 98 तक मैं इस मैप को फोलो करता गया और मैं फाइनली एक जाइन्ट रेड पोर्टल के तरफ पहुंचा जो कि उस बलड डेमेंशन की एंटरंस थी और मैं फाइनली बिना को टाइम वेस्ट किये उस बलड डेमेंशन के अंदर चला गया और ये डेमेंशन काफी जादा स्ट्रेंज था यहां सब कुछ बिलकुल रेड रेड था बिलकुल बलड की तरह तो मैंने इस बलड डेमेंशन को एक्स्प्लोर करना शुरू किया और उसके एक्स्प्लोर करते करते मेरे पास एक क्रीपी आई क्रियेचर आया जो कि मुझ पर अटैक नहीं कर रहा था तो मैंने उससे उस सूपर विलन के बारे में पूछा मैंने उससे पूछा कि तुम जानती हो कि वो कहा पर है तो उसने मुझे का कि फोलो मी और मैं फिर उसके पीछे चलने लगा और फाइनली वो आईवाल मुझे उसकी जगा पर ले गया जो के काफी बड़ी जगा थी मैं अभी उसकी जगा पर अटैक नहीं कर सकता था इसलिए day 99 को मैं अपने घर वापस आया और मैंने सब गोलम्स को उसके बारे में बताया लेकिन उन गोलम्स ने मुझे बताया कि blood dimension में उनकी powers काम नहीं करेंगी तो मुझे ये fight अकेले ही लड़नी होगी तो मैं वापस से उस dimension में आ गया और finally day 100 को मैं उस super villain के base के अंदर चला गया अब वो super villain बिलकुल मेरी आँखों के सामने खड़ा था तो मैंनों जाकर उसको कहा कि आज मैं तुम्हें खतम कर दूँगा लेकिन उसने मुझे कहा कि तुमने काफी देर कर दी यहाँ पर मैंने एक आल्टर बनाया और मैं उस बटन को जैसे ही प्रस करूँगा तो सिर्फ इस blood dimension में ही नहीं बलकि over world में भी तुम्हारे जैसे काफी सारे blood golem पैदा हो जाएंगे जो के मेरे कंट्रोल में होंगे पर मैं उस सूपर विलन को ऐसा करने बिलकुल भी नहीं दे सकता था तो हम दोनों की fight स्टार्ट हो गई और finally मैंने एपनी blood golem की power को use करते हुए उस सूपर विलन को हवा में उड़ा कर उसको glitch कर दिया और वो हमेशा हमेशा के लिए खतम हो गया तो कई जीत ही हमारी आज की वीडियो आपको ये वीडियो कैसे लगी मुझे कैमर्स में लाज़ी बताई है अगर अच्छी लगी हो तो ये वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना बाकि आपसे मिलते हैं इस तरह है कि और नई वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई